हेलो एव्यवन वेल्कम टू माय यूट्यूब चैनल इस वीडियो में आपसे शेयर करने वाला हूँ पास एप जो एप 1MB के नीचे है मतलब अब कर आप डाउनल करेंगे तो यह के भी में है लेकिन यह बहुत अच्छा एप है जो आप यूज कर सकते हैं और इसका फाइदा को डाउन हो तो पेहना जो एक है और जो में बताने वाला हूँ वह सब मुभार का है तो प्लीज आप से डाउनलोड कर लीजी जो में बताने वाला हूँ और इसां Hmmm तो में दिखा रहा हूँ लोक वच थीफ के चर तो यह है एप ठीक है और मैं इसका लिंक डेस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो इस एप से अगर आप यह एप इंस्टल करते हैं और कोई आदमी आपका मोबाइल खुलने के लिए आता है और वो गलत पास्टोर्ट डाल देता है तो यह एप उस आदमी का फोटो खीच लेगा और आपका मेल पे उसका फोटो भेज देगा तो आप अपने मेल में चेक करके पता कर सकते हैं कि आपका मोबाइल कौन खुलना चाह रहे थे ठीक है तो यह पहला एप है इससे आप इसका सकते है और यह भी एक एमबी के नीचे है ठीक है फि तो जो सेकेंड एप है वो है डॉल्फिन जीरो आप देख लीजिए इसका आइकॉन है और जो इसका नाम है तो आप इसे प्लीज अच्छे से देख लीजिए ठीक है तो इसकी मदद से मतलब यह ब्राजर इक इनकोगनिटो ब्राजर की तरह काम करता है यह कोई भी हिस्ट् हो आपका कैश फाइल हो कुछ भी मतलब स्टोर नहीं करता अगर आप प्रोम या मोजिला यह ऐसा अगर आप ब्राजर यूज़ करते हैं तो उसमें आपको इनकोगनिटो मोड मतलब अन करना परता है लेकिन इसमें नहीं चाहिए यह आप इसे डारेक यूज़ करने से भी आपका कोई भी हिस्ट्री हो आपका पर्शनल फाइल कुछ भी नहीं रखता है ठीक है यह सेकेंड फाइल है और मैं यह बता ही रहूं कि सब कुछ जो मैं अभी बता रहूं वो सब कुछ वान एमबी के नीचे है तो आप आरम से डान रुत्ते सकते हैं और यह 100% फ्री है औ के भी साइज है सब कुछ फाइल और जो थार्ड एप है वो है ड्रॉइट ठीक है इस एप की मदद से आप अपने मबाल पर डॉइंग कर सकते हैं यह specially children के लिए है अगर आपके घर में थोता बathता हैं तो वह बच्छा इप की मदद सए अपने मुबाल पर डॉइंग कर सकता है और उससे यह एप बहुत अच्छा लगेगा तो प्लीज इसे ट्राइ कीज mobile पे drawing कर सकते हैं यह specially children के लिए है अगर आपके घर में थोता बच्छा है तो वह बच्छा इस app की मदद से अपने mobile पे drawing कर सकता है और उससे यह app बहुत अच्छा लगेगा तो please इसे try कीजिए ठीक है फिर फोर्थ जो है फोर्थ एब वह स्लिम सोशियल ठीक है जो स्लिम सोशियल है इसकी मदद से आपका जितना सोशिल मेडिया वेबसाइट है वह आप इससे एकसेस कर सकते हैं जैसे facebook 50 MB से उपर है लेकिन यह 1 MB से नीचे है जैसे facebook में आपका पेज लोड होता है वैसे ही आपका स्लिम सोशियल में लोड होगा instagram हो facebook हो कुछ भी हो twitter हो कुछ भी हो youtube हो ठीक है और आपको पाता भी ने चलेगा कि आप facebook यूज़ कर रहे हैं या तो इससे आप प्लीज यूज़ कीज़े मतलब ट्राइ कीज़े और मुझे देस्क्रिप्शन में बता दीज़े आपको यूज़ करकी कैसा लगा और लास्ट एन फाइनल जो एप वह है इमेज कॉंप्रेसर लाइट ठीक है इसकी मदद से आप अपने फोटो को जो mb में है उसे आप केवी में ला सकते है ठीक है मतलब जो जिसका साइज बड़ा है उसका साइज छोटा कर सकते है इसके मदद से ठीक है जैसे आपका फोटो है 5 mb और 6 mb उससे आप 100 mkb या 200 mb में लाना सकते है तो इस एप के मदद से आप इससे कर सकते है और जो 100% free है और चाइज भी छोटा है 1 mb के नीचे ठीक है तो फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए सस्कार कीजिए और बैर रेकर ना बना ना बूलें और नीचे कोमेंट करके बताए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और ये भी बते हैं कि आप निक्स वीडियो में क्या देखने सकते हैं तो फिल्हाल वीडियो में इतना ही थैंक यू